इंडिया में हम हाथों से क्यों खाते हैं और ये मेरिज वाली रिंग लेफ्ट हैंड की फोर्थ फिंगर में डालने का क्या रिवाज है और रंगों का त्योहार तो सुना था पर संत्रों का तो आज के उड़े में हम कुछ ऐसे ही माइंड ब्लॉइंग ट्रेडिशन के बारे में जानेंगे तो वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं ग्रीस में अगर तुम बहुत खुश हो तो तुम्हें प्लेट को जमीन में देके मालना है पर क्यों ऐसा इसलिए है क्योंकि वहां के लोगों का मानना है जो कि उनकी लाइफ में शैतानी आत्माएं हैं वो इनके तूटने के वाद से बाग जाएंगी लोग हमें कहते हैं कि तुम हाथों से क्यों खाते हो पर वो कभी खुद को यह नहीं पूशते कि हम बेफालतु के यूटेंसिल्स का यूज़ी क्यों करते हैं तरी इंसान जानता है कि टंग ज्यादा सेंसिटिव होती है अगर हम कंपेर करे हाथों से तो पुराने लोगों ने डिसाइड किया कि हम हाथों से जो पहले खाने को चुएंगे तो हमें गरम ठंडे का आभास होगा और हमारी जीब को नुकसान नहीं होगा और खाने से पहले हम अपने हाथों को भी साफ रखेंगे पर लोगों ने खुद को हाई स्टेंडर्स और मोडर्न बनने के चक्कर में डिग्रेड कर लिया तमाटर नॉर्मल हो गया है पर अब संतरे इंटली में एक सिटी है इवरेया वहाँ होता है Battle of Oranges ट्रेडिशन का तो पता नहीं पर इसकी हिस्टरी बहुत सीरियस है 12th century में यहाँ एक लोग था कि नूली वैड जो लड़की होगी उसके साथ फ्यूडर लोड पहली रात बिताएगा और क्यों? क्योंकि जस्ट फर फन एक दिन फ्यूडर लोड को ऐसी लड़की मिली कि उस लड़की ने उस फ्यूडर लोड का सर ही काट दिया और लोगों ने भी इससे मोटिवेट होकर वहाँ का कैसल भी गिला डाला तब से यह शुरुआ फेस्टिवल जैसे तो पहले कई और चीजे भी जैसे सेफ भगेरा भी भी फेकते थे पर नाइंटीन सेंचुरे से यह संत्रे फेकते हैं लोगों ने वेडिंग रिंग की लोकेशन सेट क्यों कर राखी है तहीं पर भी पहलो से हुसे फॉर्थ फिंगर में इसलिए सेट कर रखा है क्योंकि उन्हें लगता था फॉर्थ फिंगर से एक वेन निकलती है सीधा हार्ट तक जिसको वह कहते थे वेन ओ अफ लव पर पर मिर्च मसाले फेकेंगे वो भी तुमें घेर कर अब रीजन तो ऐसा है कि पहले के टाइम पर जो वहां स्पाइस सेलर्स होते थे वो कई सालों तक बैचलर यानि कुवारे गुमते थे तो इसी के रिजेंब्लेंस में ये ट्रैडिशन बनाए गया है मदगयसकर में एक ट्रैडिशन है जिसका नाम मैं फामा दिया उसमें लोग नाचते हैं बस नई ट्विस्ट यह है इसमें लोग डेड़ बोडिस को लेके नाचते हैं तो इस ट्रैडिशन में लोग डेड़ बोडिस को निकालते हैं और उनकी बोन्स को क्लीन करते हैं और उनक में एक festival होता है इसमें एक साल के बच्चों को गद्दे पर लेटा कर लिट्रली इनके उपर से बड़े लोग च्छला वारते हैं वो भी एक फणी सी रेड येलो ड्रेस पहन के होता कि है कुछ डैविल्स को बनाया जाता है जो कि रेड येलो ड्रेस पहनते हैं और लोगों के पीछे बागते हैं वो भी एक विप लेकर मतलब चाबुक लेकर और कुछ देर बाद ये बच्चों के उपर से कुदने वाली प्रता होती है जिसके बाद बच्चों के उपर फूलों की पत्तिया डाली जाती है और ब्लैसिंक्स दी जाती है तो आज की वीडियों बस इतना ही थैंक्यू मेरी वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबा देना क्योंकि इससे मेरे को मोटिवेशन और आपको नोटिवेकेशन दोनों मिल जाएंगी बाकी मिलते हैं मेरी अगरी वीडियो में तब तक के लिए बाए